हेलो फ्रेंड, मैं हैदर और आज आपके सामने लेके आया हूँ बहुत ही स्पेशल रेसिपी चिकन कोफ्ता। आज हम बताएंगे आप अपने घर, होटल, रेस्टोरेंट में चिकन कोफ्ता बहुत ही आसान तरीके से कैसे बना सकते हैं। तो आपने क्या करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है बिना स्किप किए। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो चिकन कोफ्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमने क्या करना है, कीमा कर लेना है। तो हमने लिया है LEGBOLNESS, आप ब्रेस्ट बोनलेस से भी बना सकते हैं। तो अब इसको आपने कीमा बना लेना है। तो कीमा आपने एकदम महीन नहीं करना है, नहीं तो आपका कोफ्ता एकदम सॉफ्ट नहीं बनेगा, चीमड़ हो जाएगा। तो आपने दरदरा कीमा बना लेना है। तो आप देख सकते हैं हमने कैसे दरदरा कीमा बनाना है, अब आपने ऐसे ही बना लेना है। अब आपने एक ट्रे में कीमा को निकाल लेना है। कीमा को निकालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ एक प्याज का पानी आपने निकाल लेना है। उसके बाद आप डालना है। अगर आप पानी के साथ डालेंगे तो आपका कबाब फट जाएगा। तो आपने इसमें एक टेबल स्पून हरी मिर्ची, एक टेबल स्पून इसमें पुदीना यानी मिंट, हाफ टेबल स्पून इसमें जिंजर चॉप डाल देना यानी अदरक, साथ में एक टेबल स्पून यानी लहसुन डाल देना है यानी गार्लिक, टू टेबल स्पून इसमें हरी धनिया डाल देना है आपने बारीक कटा हुआ। अब इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं ज़ीरा पाउडर, एक टेबल स्पून आपने इसमें ऐड कर देना है धनिया पाउडर और टू पिंच इसमें आपने ऐड कर देना है गरम मसाला, हाफ टेबल स्पून आपने ऐड करना है चिकन मसाला, टू पिंच इसमें ऐड करना है ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर। तो ये सब ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छे से मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं कैसे मिला रहे हैं, आपने बिल्कुल ऐसे ही मिला लेना है। तो आपने आटे की तरह इसको गूंदना नहीं है, आराम से मिलाना है एकदम बढ़िया तरीके से। तो आप देख सकते हैं हमने कैसे मिलाया, आपने बिल्कुल ऐसे ही मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं हमारा कीमा मिल गया है। तो हम इसको टिक्की बना लेंगे, मतलब गोल गोल कोफ्ते की तरह हम बना लेंगे। तो आपने या हाथ में पानी लगा लेना है या तो हाथ में आपने थोड़ा सा तेल लगा लेना है। उसके बाद आपने गोल गोल की शेप में इसको बना लेना है, कोफ्ते की शेप में। तो आप देख सकते हैं हम कैसे बना रहे हैं। हमारा कोफ्ता फटेगा नहीं, इसमें ना हम बेसन डाल रहे हैं ना ही कॉर्नफ्लावर हम इसमें ऐड कर रहे हैं। आपने कॉर्नफ्लावर बेसन नहीं ऐड करना है। अब आपने तेल चढ़ा लेना है। तेल चढ़ाने के बाद सारे कोफ्ता एक एक करके आपने इसमें डाल देना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे डाल रहे हैं, आपने ऐसे ही डाल देना है। आप एक कोफ्ता डाल के पहले चेक कर सकते हैं, अगर आपका कोफ्ता फट रहा है तो आप उसमें बेसन बाइंडिंग के लिए डाल सकते हैं। हमने बिना बेसन और बिना कॉर्नफ्लावर के बनाया है होममेड घर के स्टाइल में। तो आपने बिल्कुल ऐसे ही बनाना है। हमारे घर में ऐसे ही बनता है कोफ्ता, तो हम ऐसे ही आपको बना के दिखा रहे हैं जैसे कि हमारे घर में कोफ्ता हमारी अम्मी लोग बनाती हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा कोफ्ता लगभग आधा फ्राई हो चुका है, आधा परसेंट। अब इसको हम आपको दिखाएंगे निकाल के कितना बड़ा बढ़िया हुआ है पक के और बिना फटे हुए कोफ्ते एकदम आसान तरीके से आप कैसे बना सकते हैं। तो आपने क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप देखना है। अभी इसकी हम ग्रेवी भी आपको बना के दिखाएंगे कैसे बनती है इसकी ग्रेवी। तो हमारा कोफ्ता बन के तैयार है। अब हम बनाएंगे इसकी ग्रेवी। तो हमने ऑयल डाला है, टू टेबल स्पून ऑयल डाला है, साथ में ज़ीरा डाला है, बड़ी काली मिर्च, दालचीनी दो दो पीस आपने इसमें डाल देना है, साथ में तीन पीस आपने डाल देना है छोटी इलायची।
अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं आठ से दस दाना काली मिर्च का, यानी ब्लैक पेपर। साथ में इसमें आपने डाल देना है दो से तीन तेज़ पत्ता। तो गैस को अब आपने चालू कर लेना है। गैस को चालू करने के बाद थोड़ा सा इसको चला लेना है। जब आपना का मसाला हो जाए तो आपने इसमें चार पीस बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना, यानी चॉप प्याज चार पीस आप महीन महीन काट लें, उसको ऐड कर दें। अगर आपका प्याज बड़ा है तो आप दो ही पीस डालें, अगर आपका प्याज छोटा है तो आप चार पीस डाल के इसको चला लें। तो आपने इसको पाँच से छः मिनट बढ़िया से चलाना है। जब आप पाँच से छः मिनट चलाएंगे प्याज को तो आपके प्याज में कलर आ जाएगा, बढ़िया से आपका प्याज ब्राउन हो जाएगा। जब आपका प्याज ब्राउन हो जाए तो आप इसमें टू टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दें, यानी अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी आप डाल के एक से डेढ़ मिनट आपने बढ़िया से इसको चला लेना है ताकि जिंजर गार्लिक का पेस्ट का फ्लेवर इसमें अब्जॉर्ब हो जाए। तो आपने ऐसे ही बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बनाना है। तो आप देख सकते हैं हम कैसे बना रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही आपने बना लेना है। अब आपने क्या करना है, एक डब्बू आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। पानी डालने से क्या होएगा, आपका जो प्याज है ग्रेवी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हाफ टेबल स्पून इसमें हमने ऐड किया है SOLT, साथ में एक टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं ज़ीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून इसमें हमने ऐड किया रेड चिल्ली पाउडर और एक टेबल स्पून इसमें हम ऐड कर रहे हैं कश्मीरी देगी मिर्च। साथ में टू पिंच इसमें हमने ऐड किया गरम मसाला और हाफ टेबल स्पून हमने ऐड किया इसमें चिकन मसाला। तो आपने चिकन मसाला ज़रूर डालना है, कोफ्ता बना रहे हैं। चिकन मसाला डालने के बाद आपने इसको एक मिनट तक बढ़िया से चला लेना है। गैस की फ्लेम को लो कर देना, ज़्यादा हाई नहीं रखना। अब इसमें ऐड करेंगे हम टू पीस बारीक कटा हुआ टमाटर, यानी हमने टमाटर को कद्दूकस कर लिया था, ग्रेट कर लिया था। अब टमाटर डालने के बाद आपने कम से कम पाँच से छः मिनट बढ़िया से इसको भुनाई करना है। जब आपका टमाटर भुन जाएगा अच्छे से तो इसमें हम ऐड करेंगे दही। तो अभी आपने इसको भुनाई कर लेना है। तो हमारा टमाटर पाँच से छः मिनट हो गया है, अच्छे से भुन गया। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं पचास ग्राम दही। तो आपने दही को फेंट लेना है पहले, उसके बाद आपने दही को इसमें डाल देना है। दही डालने के बाद आपने इसको भी चार से पाँच मिनट बढ़िया से भूनना है। तो हम कैसे भून रहे हैं, आपने बिल्कुल ऐसे ही भून के आपने फिर इस पर ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगा के आपको पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है मीडियम फ्लेम पे। अब आप देख सकते हैं हमारे ग्रेवी में कितना बढ़िया कलर आ गया, तेल छोड़ दिए ग्रेवी साइड साइड पूरे में और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है कोफ्ते की करी की। तो आपने बिल्कुल ऐसे ही बना लेना है ग्रेवी को, जैसे कि हमने बनाया। स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे तो आपको बहुत ही आसान तरीके से ग्रेवी बनाना आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, इसमें कोफ्ते को डाल देना जो कि हमने बना के पहले फ्राई करके रखा हुआ था। कोफ्ता डालने के बाद इसको आपने चला लेना है। थोड़ा चलाने के बाद हम इसमें थोड़ा पानी लगाएंगे ताकि हमारा ग्रेवी बन सके। तो आपने इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल देना है। गर्म पानी डालने के बाद इसको भी बढ़िया से चला लेना है। तो आप देख सकते हैं हमने कैसे चलाया है, बिल्कुल ऐसे ही चला लेना है। अब आप इसमें ऐड करते हैं बारीक कटा हुआ हरी धनिया।
हरी धनिया डाल देंगे तो इसमें थोड़ा सा धनिया का फ्लेवर आ जाएगा। अब इसमें आपने ढक्कन बंद कर देना है। ढक्कन बंद करके दो से तीन मिनट उबलने देना है कोफ्ते को। जब आपका कोफ्ता उबल जाएगा तो आप देख सकते हैं हमने उबल गया था कोफ्ता और कोफ्ते को बंद कर दिया था। कितना बढ़िया कोफ्ता हमारा बन के तैयार। अब इसको हम प्लेट में आपको निकाल के दिखाएंगे कितना बढ़िया कलर आया है। कढ़ाई में भाप के कारण कलर दिख नहीं रहा था। आप देख सकते हैं इसमें आपने ऊपर से गार्निश में थोड़ा सा हरा मिर्ची, अदरक और धनिया मार देना है बस, और थोड़ी सी क्रीम। हमारा कोफ्ता बन के तैयार है चिकन कोफ्ता। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.